नीतू कुमार देश असी और नब्बे के दशक में श्री देवी बॉलिवूड की कुई नहीं नहीं बलकि सबसे बड़ी फैशन आइकन भी थी श्री देवी अपनी फिल्मों में जो भी लिबास पहनती थी वो चलन में आ जाता था फिल्म चान्नी में उनका सौंदर्य गजब था उनकी बिखरी जुल्फे लेहराती सिफौन की साड़ियां सुद्रज्र लैंड की वो हसीन वादिया श्री देवी की चमकती आँखों ने चान्नी को बहुत खास फिल्म बना दिया इस फिल्म में यह स्चोपणा ने श्री देवी को नायाब खूबसूरती से सजाया फिल्म चान्नी अपसुरा से कहीं कम तर नहीं लग रही थी श्री देवी उस दौर की हर लड़की चान्नी जैसी दिखना चाहती थी चाननी साड़ी, चाननी लहेंगा और चाननी सलवार कमीज बहुत पपुलर हो गया था आज भी कोई लड़की सफेद कपड़े पहन ले तो लोग उसे चाननी कहने लगते हैं चाननी में श्री देवी ने सफेद सलमार कमीज और कल रफुल दुपटे डाले थे और उस फिल्म के रिलीज होते ही हर लड़की चाननी सलवार कमीज पहनने लगी थी लड़कियोंने श्री देवी के सलवार कमीश को अपनाया तो महिलाएं से फॉन साडिया पहनने लगी स्लीव लेस बलाउग जोर से फॉन की साडियां में महिलाएं दिखने लगी थी लगी आज सावन की फिर वो ज़ड़ी है बारिश की फुहारों में श्री देवी की खूबसूरती को चार चांद लगा दिया था गाने में श्री देवी की खूबसूरत लग रही है पीली साडी में जब भी कोई एक ट्रेस बारिश में भीगी है वो गाना हमेशा सुपर हिट ही रहा है देखा जाए तो सिफॉन साडी को अगर पॉपुलर करने में सबसे पहले नाम आता है हवा हवाई श्री देवी का वो दौर था असी का और कैमरे के सामने सिफॉन साडी पहन कर गजब राती थी श्री देवी श्री देवी का ये जल्वा मिस्टर इंडिया में भी दिखा मोहबत की इस ये अजीब और गरीब कहानी भी इतने सलीके से पेश की गई की लमहे उस दौर की सबसे खुबसूरत फिल्मों में शुमार हुई और नीता लुला को श्री देवी को संजाने के लिए बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइनर के नाशनल अवार्ड से नवाज आ गय श्री देवी इस फिल्म में बहुत ही खुबसूरत देखी थी फिल्म में उनका डबल रोल था पारंपरिक परिधानों में उनकी खुबसूरत इलाजबाव थी उन्होंने बहुत खुबसूरत लहेंगे पहने थे और उस दौर में श्री देवी के लहेंगे चलन में आ गये फिल्म लम्हे में श्री देवी के वेस्टन कपड़े भी कमाल के थे। श्री देवी ने आज से 28 साल पहले श्री देवी ने जो कपड़े पहने वो आज भी उतने ही पसंद किये जाते हैं।